हे गाइस, तो हम लोग पढ़ रहे थे प्रश्नावली 7.5 के सवालों को, ठीक। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर हम लोग पढ़ लिए थे सवाल नंबर 12 तक, ठीक। तो आज हम लोग पढ़ेंगे सवाल नंबर 13 से, ठीक। तो यहाँ पर सवाल नंबर 13 लिखा है साइन टू यक्स इंटू में under root A square minus cos square x, ठीक। तो चलिए इस सवाल को देखते हैं कैसे लगाना है, ठीक। और यहाँ पर आपके सवाल नंबर और भी सवाल नंबर हैं पूरे इस प्रश्नावली में, पूरे जो सवाल हैं वो 28 सवाल हैं, ठीक। तो आप यहाँ पर देख सकते हो 18 सवाल यहाँ पर हैं, बाकी और आ, उस पेज में, ठीक। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि सवाल नंबर 13 को कैसे लगाएं, ठीक। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो hey guys, this is Anshu and you are watching Topic Knowledge.
अब देखो इस सवाल के लिए क्या करना है हमें, इसके स्थान पर हमें मान लेना है टी, ठीक। तो इसके स्थान पर चलिए हम टी मान लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम मानेंगे, आ, मानने को इंग्लिश में बोलते हैं लेट, ठीक। तो लेट का मतलब होता है माना। तो माना यहाँ पर A square minus cos square x बराबर में टी, ठीक। इसके स्थान पर हमने टी मान लिया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसका अवकलन करेंगे, तो अवकलन करेंगे तो इसका अवकलन करेंगे तो जीरो हो जाएगा, उसके बाद इससे कोई मतलब ही नहीं, मतलब, ठीक। और यहाँ पर माइनस लगा, माइनस लगाएंगे और इसका जब अवकलन करेंगे तो ये जो दो है ये आगे आ जाएगा, तो यहाँ पर टू हो जाएगा। फिर उसके बाद हम कॉस एक्स लिखेंगे, ठीक। कॉस एक्स का पावर इसमें से एक कम हो जाएगा। देखो जैसे कि जब यक्स का पावर एन हो तो इसका समाकलन कैसे होता, सॉरी इसका अवकलन कैसे होता है, इसको इसका जो पावर होता है उसको आगे निकाल देते हैं, यानी ये एन आगे आ जाता है और इसके जो घात है इसमें से घटा दिया जाता है। तो यहाँ पर देखो दो घात था तो इसका कॉस का एक घात हो गया, ठीक, ये हो गया। उसके बाद अब यहाँ पर यक्स होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर यक्स नहीं, इसलिए कॉस एक्स का दोबारा होगा। तो कॉस एक्स का दोबारा होगा तो क्या होगा, माइनस का साइन हो जाता है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इंटू में हो जाएगा साइन यक्स डी एक्स बराबर में हो जाएगा डी टी, ठीक। तो यानी कहने का मतलब है कि यहाँ पर देखो अब इसको हम बोल सकते हैं टू साइन यक्स इंटू में कॉस एक्स, इसका मतलब क्या हुआ, ये सूत्र है हमारा साइन टू यक्स का, ठीक, और ये हो जाएगा डी एक्स बराबर में डी टी। तो देखो sine two x d x, इसके स्थान पर हमें क्या लिखना है, डी टी लिखना है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो sine two x d x, ठीक, इसके और इसके स्थान पर हम लिखेंगे डी टी, तो यहाँ पर हम चुपचाप से ले देंगे डी टी, और यहाँ पर अंडर रूट लगा, अंडर रूट लगाएंगे, ठीक, और इसके स्थान पर हमने टी माना तो इसके स्थान पर हम टी लिख देंगे, ठीक, हो गया। अब इसका समाकलन कर दो, बस आपका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो इसका समाकलन कैसे करना है, देखो अंडर रूट को हम लिख सकते हैं एक बटा टू, ठीक, तो ये हो जाएगा डी टी। अब यहाँ पर क्या होगा, इसका जब समाकलन होगा तो समाकलन में क्या होता है, यानी कि जो पावर होता है उसमें एक जोड़ देते हैं, बटे में उतना ही लिख देते हैं, ठीक। तो यानी इसका, यानी कि एक बटा दो में एक जोड़ेंगे तो दो एक नाम दो, दो एक तीन, तो इसका जो घात हो जाएगा तीन बटा टू हो जाएगा। अब तीन बटा टू को जो घात हो उसको बटे में लिख देते हैं, ठीक। ये होता है समाकलन। समाकलन करना तो आप जानते होंगे, ठीक। तो अब यहाँ पर देखो ये दो पलट जाएगा तो सबसे ऊपर हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा दो बटे में थ्री और टी का पावर तीन बटे में टू प्लस में सी। अब यहाँ पर हम टी की वैल्यू रख देंगे, बस हमारा आंसर हो गया। टी यहाँ पर क्या है, ये है, ठीक। तो यानी कि इसको हम ले देंगे दो बटे में थ्री और टी का पावर है a square minus cos square x, इसका पावर हो जाएगा थ्री बटे टू प्लस में सी, ठीक। ये हो जाएगा इसका आंसर, ठीक। या चाहो तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, देखो यहाँ पर तीन बटा टू को क्या लिख सकते हो, तीन बटा टू को लिख सकते हैं तीन गुणे एक बटा टू। एक बटा टू का मतलब क्या होता है, अंडर रूट होता है, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं दो बटा तीन, और यहाँ पर जो देखो इस, इस तीन बटा टू का मतलब क्या हुआ, तीन गुणे एक बटा टू, तो एक बटा टू को हम अंडर रूट बना देंगे तो इसका पावर तीन हो जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा अंडर रूट और ये हो जाएगा अंदर a square minus cos square x, इसका पावर हो जाएगा तीन, ठीक। एक बटा टू जो था उसको अंडर रूट बना दिया, ठीक। तो ऐसे भी आप लिख सकते हो, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। दोनों आंसर हैं तो दोनों सही हैं, आपके बुक में वैसे ही यही आंसर दिया हुआ है, ठीक। तो आप ऐसे लिख लेना। चलिए इसके बाद हम आपको अगला सवाल बताते हैं, सवाल नंबर चौदह, ठीक। तो देखो सवाल नंबर चौदह आपका ये है अंडर रूट साइन एक्स बटे में कॉस का पावर फाइव एक्स, ठीक। इसको हम कैसे लिखेंगे, सबसे पहले यहाँ पर ये जो पाँच में यानी पाँच कॉस की पावर फाइव एक्स है, अब ये जो फाइव एक्स है, फाइव एक्स में एक एक्स यानी एक कॉस एक्स आपको यहाँ पर लिखना है, बाकी चार जो है उसको साइड में कर देना, ठीक। तो ये कुल मिलाकर हो जाएगा साइन एक्स बटे में इसके स्थान पर, या मतलब इसके नीचे एक ही कॉस लिखना है। देखो पाँच थे तो पाँच में एक यहाँ पर लिख दिया और बाकी चार बचा है, चार को मैं यहाँ पर लिख दूंगा, ठीक। ये हो जाएगा। अब देखो इसके स्थान पर हम लिख देंगे टेन, ठीक, क्योंकि इसके स्थान पर क्या होता है, टेन होता है, ठीक, टेन एक्स लिख देंगे। उसके बाद इंटू में एक बटा कॉस स्क्वायर का, कॉस के पावर फोर एक्स का मतलब क्या हुआ, इस ये हो जाएगा सेक, तो हो जाएगा sec four x d x हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर देखो ये हो जाएगा अंडर रूट टेन एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो इसका पावर फोर है, अब इसको जब बाहर निकालोगे तो यहाँ पर देखो इसको जब बाहर निकालोगे तो क्या हो जाएगा, देखो मान लो कि सेक स्क्वायर का पावर फोर एक्स है, ठीक, और इसमें अंडर मतलब इसमें अंडर रूट लगा है, तो अंडर रूट का मतलब क्या होता है, अंडर रूट का मतलब हुआ कि इसका पावर एक गुणे में एक बटा टू, मतलब इसका पावर जो है अंडर रूट टू का मतलब क्या हुआ, इसका पावर एक बटा टू, तो एक बटा टू इससे इसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा बाहर, यानी कि जब इसको निकालेंगे तो ये जो फोर है इसको जब बाहर निकालेंगे तो ये हो जाएगा सेक स्क्वायर, तो बाहर इसको निकाल दिया मैंने, सेक स्क्वायर डी एक्स हो गया, ठीक। क्यों हुआ सेक स्क्वायर, यहाँ पर आप रीजन समझ गए, ठीक। अब यहाँ पर देखो क्या करना है हमें, टेन टेन के स्थान पर हमें टी मान लेना, ठीक। तो यहाँ पर लिख लेंगे माना टेन यक्स बराबर में टी मानेंगे तो हो जाएगा हमारा sec square x d x बराबर में डी टी, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, आ, देखो इसके स्थान पर मैंने टेन टी माना तो टी लिख देंगे, और यहाँ पर सेक स्क्वायर डी एक्स इसके स्थान पर हम क्या लिखेंगे, डी टी लिखेंगे, तो ये डी टी हो जाएगा, ठीक। अब देखो इसका अभी समाकलन किया तो इसका समाकलन कितना आया था, ठीक, इसका समाकलन करोगे तो जाएगा दो बटे में तीन और टी के पावर थ्री बटे में टू प्लस में सी, ठीक। अब यहाँ पर हम सीधा से दो बटा थ्री हो जाएगा टेन, यहाँ पर इसके स्थान पर लिख देंगे तो ये हो जाएगा हमारा अंडर रूट टेन का पावर थ्री यक्स प्लस में सी, ठीक, समझ गए ना। यहाँ पर ये जो थ्री है, देखो एक बटा टू जो था उसको अंडर रूट बना दिया और टेन का पावर थ्री लिख दिया, ठीक। ये जो तीन था ये तीन ये है, ठीक, समझ गए ना, ये इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम आपको सवाल नंबर पंद्रह बताते हैं। तो देखो ये है आपका सवाल नंबर पंद्रह, ठीक। तो सवाल नंबर पंद्रह में यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, घनमूल, और यहाँ पर क्या है लिखा है अंदर में, घनमूल के अंदर में लिखा है यक्स माइनस एक्स क्यूब बटे में यानी कि यक्स की पावर फोर एक्स, ठीक। यहाँ पर लिखेंगे हम डी एक्स और यहाँ पर समाकलन का चिन्ह बनाएंगे, ठीक। अब इसका हम करेंगे समाकलन, कैसे करेंगे, अब देखो यहाँ पर सबसे पहले इसके अंदर हमें क्या करना है, यक्स की पावर जो थ्री है इसको कामा ले लेना है, ठीक। तो यहाँ पर सबसे पहले हम घनमूल लिखेंगे, ठीक, ये हो गया। और इसके बाद x की पावर थ्री अंदर कामा लेंगे तो देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो जितना कामा लेते हैं वो क्या होता है, बटे में हो जाता है, मतलब भाग में अंदर हो जाता है। तो यहाँ पर यक्स बटे में x की पावर थ्री करेंगे तो इससे इसको काटेंगे तो टू हो जाएगा, यानी x का पावर टू हो जाएगा। इसको ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ पर जो बचेगा वो x की पावर माइनस टू बचेगा, ठीक। और इसके स्थान पर तो कामा ले लिया तो इसके स्थान पर माइनस लगाएंगे और यहाँ पर एक बचेगा, ठीक। ये हो गया बटे में। अब यहाँ पर क्या लिया, x की पावर फोर लिखा है और ये डी एक्स लिखा है, ठीक। अब यहाँ पर क्या करेंगे, देखो इसको जब हम बाहर निकालेंगे, बाहर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पर इसका पावर, देखो यहाँ पर जो थ्री लिखा है ना, इसका मतलब क्या हुआ कि देखो जब अंडर रूट लगा हो तो उसको एक बटा टू मान लेते हैं, और जब यहाँ पर थ्री हो तो उसको एक बटा थ्री लिखेंगे, ठीक। तो यानी कि यक्स की पावर थ्री है और इसको जब हम निकालेंगे बाहर यक्स को तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बटा थ्री हो जाएगा, थ्री से थ्री कट जाएगा, यानी यक्स की पावर थ्री को जब हम बाहर निकालेंगे तो कितना बचेगा, सिर्फ यक्स बचेगा कुल मिलाकर, ठीक। तो ये हो जाएगा यक्स और यहाँ अंदर जो हो जाएगा ये घनमूल और यक्स की power minus two minus one, ठीक। ये हो जाएगा बटे में यक्स की पावर फोर हो जाएगा और डी एक्स हो जाएगा, एक यक्स से एक यक्स कट जाएगा, यहाँ पर थ्री बचेगा, ठीक। तो ये हमारा बन जाएगा, आ, ये हो जाएगा यक्स का power minus two minus one हो जाएगा बटे में एक्स का पावर थ्री हो जाएगा और ये डी एक्स हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके अंदर जो है इसके स्थान पर हम टी मान लेंगे, ठीक। तो यहाँ पर लिखेंगे माना एक्स की power minus two minus one बराबर में टी, ठीक। टी मान लेंगे तो यहाँ पर देखो इसका अवकलन करेंगे तो ये माइनस टू आगे आ जाएगा और एक्स का पावर माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक, क्योंकि एक यहाँ पर घटा देंगे, घटा देंगे तो माइनस टू में माइनस एक घटाएंगे तो माइनस माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर हो जाएगा इसका अवकलन जो हो जाएगा जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पर हम डी एक्स लिखेंगे बराबर में डी टी लिख देंगे, ठीक। यानी कि इसका पावर क्या है माइनस में, नीचे भेजो तो क्या हो जाएगा प्लस में, तो यह हो जाएगा एक्स का पावर थ्री और हो जाएगा डी एक्स बराबर में डी टी। अब यहाँ पर माइनस टू जो है इसको इधर भेज दो, ठीक, यानी तिर्यक गुणा कर दो, तो ये हो जाएगा एक बटा एक्स की पावर थ्री डी एक्स बराबर में डी टी बटे में माइनस का टू, ठीक। यानी एक बटे में एक्स की पावर थ्री डी एक्स बराबर में हमें क्या लिखना है डी टी बटे में टू। तो देखो यहाँ पर ध्यान दो, तो यहाँ पर देखो एक बटा एक्स की पावर थ्री डी एक्स ये है, इसके स्थान पर क्या लिखेंगे, इसके स्थान पर हम लिखेंगे माइनस का एक बटे में टू और डी टी लिखेंगे, ठीक। उसके बाद में ये हो जाएगा एक्स का पावर थ्री और यहाँ पर इसके स्थान पर हमने टी माना तो यहाँ पर टी ले देंगे, ठीक, बस ये हो गया। अब यहाँ पर क्या करना है, माइनस टू हो जाएगा और यहाँ पर इसको हम लिखेंगे ए, इसका पावर एक बटा थ्री डी टी हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर सीधा से इसका समाकलन कर दो, बस आपका आंसर आ जाएगा। तो समाकलन करेंगे तो यहाँ पर एक जुड़ जाएगा तो थ्री एक बटा थ्री तीन एक नाम तीन एक चार, ठीक। तो कुल मिलाकर ये बन जाएगा टी का पावर तीन एक नाम तीन एक चार, चार बटे में थ्री और यहाँ पर चार बटे में थ्री लिखेंगे तो चार यहाँ पर लिखेंगे और बटे में जो थ्री लिखेंगे वो पलट जाएगा तो वो ऊपर हो जाएगा तो उसको ऊपर लिख देंगे, ठीक, प्लस में सी लिख देंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा माइनस तीन बटा चार दूना कितना हो जाएगा आठ और टी का पावर चार बटे में थ्री हो जाएगा, ठीक, प्लस में सी हो जाएगा। अब यहाँ पर हम टी की वैल्यू रख देंगे, बस हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा माइनस तीन बटा आठ टी का पावर क्या है, टी के स्थान पर हमने माना था यक्स की power minus two minus one, ठीक, ये माना था, और इसका पावर कितना है चार बटा थ्री है, प्लस में सी लिखेंगे। अब यहाँ पर ये माइनस में इसको नीचे भेज सकते हो तो ये हो जाएगा माइनस का तीन बटे में आठ, हो जाएगा एक बटे में एक्स स्क्वायर माइनस वन और इसका पावर चार बटे में थ्री प्लस में सी, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए अब मैं आपको सवाल नंबर सोलह बताता हूँ।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
तो देखो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि थोड़ा यहाँ पर सवाल ज़्यादा है ना, तो इसलिए थोड़ा जल्दी जल्दी इसको सॉल्व कराने की कोशिश करते हैं ताकि आपका समय ज़्यादा वेस्ट ना हो, ठीक। और आपको बता दूं कि अगर आप लोगों को कहीं पर ये लग रहा है कि हम ज़्यादा स्पीड पढ़ा रहे हैं, ज़्यादा स्लो पढ़ा रहे हैं, तो आप आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में बता दिया करो, ठीक। कि जैसे कि अगर आप लोगों को लगे कि हम बहुत स्लो पढ़ा रहे हैं तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में बता दें आप स्लो पढ़ा रहे हैं, थोड़ा स्पीड करने की, थोड़ा ज़्यादा फास्ट करने की कोशिश करिए, ठीक, तो हम वो भी कर देंगे, ठीक। और अगर जिनको लग रहा है फास्ट पढ़ा रहे हैं तो वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में बता दें, ठीक। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता दिया करो, ठीक। और अगर आपको कहीं पर थोड़ा से डाउट हो जाता है तो आप पीछे वीडियो को करके फिर से देख लिया करो, ठीक। अब यहाँ पर देखो सबसे पहले इस सवाल को समझते हैं कैसे लगाना है, ठीक। और यहाँ पर देखो सबसे पहले समझ लो, देखो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर एक्स की पावर जो थ्री है इसको हमें बना लेना है। सबसे पहले हमें बनाना है, आ, देखो इसको एक्स की पावर जो थ्री है यानी कि यहाँ पर कितने एक्स हैं, तीन एक्स हैं, ठीक। तीन एक्स को हमें क्या करना है, एक एक्स यहाँ पर लिख देना है या फिर आ, है ना एक एक्स यहाँ पर लिखना है, उसके बाद में दो एक्स जो लिखना है वो आपको यहाँ पर लिख देना है, ठीक, डी एक्स। और बाकी ये जो अंडर रूट में जो लिखा हुआ है इसको ऐसे ही लिखे रहने दो, ठीक। अब हमें क्या करना है, इस अंडर रूट के अंदर जो है इसके स्थान पर हमें टी मान लेना है, ठीक। इसके स्थान पर हम मानेंगे टी, तो यहाँ पर हमने टी मान लिया। अब इसका हम अवकलन करेंगे तो हो जाएगा टू एक्स डी एक्स बराबर में डी टी। यहाँ पर टू का तो जीरो हो गया, ठीक। अब यहाँ पर जो टू है इसको इधर भेज दो, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा यक्स डी एक्स बराबर में डी टी बटे में टू, डी टी बटे में टू का मतलब हुआ एक बटा टू डी टी, ठीक। अब यहाँ पर देखो यहाँ से यक्स स्क्वायर की हम वैल्यू निकाल सकते हैं, कैसे निकालेंगे, दो को इधर भेज दो, टी टी माइनस वन हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या करना है हमें, देखो ये यक्स है और ये डी एक्स है, तो यक्स डी एक्स इसके स्थान पर हमें क्या लिखना है, डी टी। तो यहाँ पर एक बटे टू लिख देंगे और डी टी हम अंदर लिख देंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ पर देखो यक्स स्क्वायर है, यक्स स्क्वायर का हम वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं, कितना हो जाएगा टी माइनस दो, टी माइनस टू को इधर कर दो, ठीक, मतलब टू को इधर कर दो तो माइनस में आ जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा टी माइनस टू, ठीक। उसके बाद अंडर रूट लगाओ, उसके बाद यहाँ पर देखो इसके स्थान पर आपने टी माना तो यहाँ पर हम टी ले देंगे, ठीक। ये हो गया। अब यहाँ पर कुछ भी नहीं करना, एक बटा टू और यहाँ पर बड़ा ब्रैकेट बना दो, ठीक, क्योंकि यहाँ पर एक बटा टू अब सब में गुणा होगा, ठीक। अब हमें क्या करना है, इससे इसमें गुणा करना, इसमें गुणा करना, ठीक, मतलब इसका ब्रैकेट खोल दो। अब यहाँ ब्रैकेट खोलेंगे तो हो जाएगा टी और अंडर रूट टी, ठीक, माइनस में हो जाएगा टू अंडर रूट टी, ठीक, और ये हो जाएगा, ये हो जाएगा डी टी, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो अंडर रूट का मतलब एक बटा टू और यहाँ पर इसका पावर कितना है, एक है, तो प्लस में एक, तो यहाँ पर इसको करेंगे तो तीन बटा दो हो जाएगा, ठीक। तो यानी एक बटा टू और यहाँ पर समाकलन का चिन्ह लगा दो, और यहाँ पर क्या है इसको अलग अलग करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा इस, देखो इसके स्थान पर तो हो जाएगा टी का पावर तीन बटा टू हो जाएगा, ये हो जाएगा डी टी माइनस में समाकलन के चिन्ह इसमें गुणा करेंगे तो टू कांस्टेंट हो जाएगा, टू आगे हो जाएगा, और यहाँ पर अंडर रूट का मतलब क्या हुआ एक बटा टू डी टी हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसका समाकलन कर देंगे, ठीक। जब समाकलन कर देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर प्लस में एक जोड़ेंगे तो यहाँ पर दो का नाम दो तीन पाँच, ठीक, तो यानी इसका पावर हो जाएगा पाँच बटे में टू बटे में, और ये हो जाएगा पाँच और बटे में टू होगा तो टू पलट जाएगा तो टू पर हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस में इधर हो जाएगा टू और यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर प्लस एक करेंगे तो दो का नाम दो एक तीन, तो यानी टी का पावर हो जाएगा तीन बटे में टू, तो तीन यहाँ पर लिखेंगे टू ऊपर लिख देंगे, ठीक। उसके बाद में कुछ भी नहीं प्लस में सी लिख देना, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बटा टू से अंदर गुणा कर देना है। तो एक बटा टू से अंदर गुणा करेंगे तो सब में गुणा करेंगे तो यहाँ पर देखो ये टू से टू कट जाएगा, तो यहाँ पर जो बचेगा वो बचेगा एक बटे पाँच टी की पावर फाइव बटे टू, ठीक। उसके बाद माइनस में यहाँ से दो से गुणा करेंगे तो ये दो से एक, ये दो कट जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर एक दो बचेगा, ये दो बटा तीन बचेगा, टी का पावर फाइव बटा सॉरी तीन, तीन बटा टू हो जाएगा, ठीक, प्लस में सी हो जाएगा, ठीक। अब हमें क्या करना है, टी की वैल्यू सिर्फ रख देना है, बस हो जाएगा हमारा आंसर। टी के स्थान पर हमने क्या माना था, यहाँ पर जस्ट वन सेकंड में आपको दिखाता हूँ, यक्स स्क्वायर प्लस में टू, ठीक। तो हम यहाँ पर रखेंगे तो यहाँ पर जाएगा एक बटे में टू और ये हो जाएगा यक्स स्क्वायर प्लस में टू, ठीक। और यहाँ पर देखो पाँच बटे टू का मतलब क्या हुआ, एक बटा टू मतलब पाँच गुणे में एक बटा टू, एक बटा टू का मतलब क्या हुआ अंडर रूट, तो ये हम अंडर रूट यहाँ पर लगा देंगे और इसका पावर क्या लेंगे देंगे पाँच, ठीक, माइनस में दो बटे में तीन, इसी इसी तरह से यहाँ पर भी कर देंगे, ठीक। यहाँ पर हो जाएगा under root x square plus में टू और इसका जो पावर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा थ्री, तो यहाँ पर तीन लिख देंगे प्लस में सी लिख देंगे, ठीक, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए अब मैं आपको सवाल नंबर सत्रह बताता हूँ। अब देखो यहाँ पर सवाल सत्रह नंबर सवाल आपका ये है, ठीक। अब की यहाँ पर करनी फोर आ गया, ठीक। अब यहाँ पर क्या करना है हमें, समाकलन का चिन्ह लगाना है, डी एक्स लिखना है, ठीक। अब यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ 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 पर ध्यान देना, ठीक। यहाँ पर आपको x की पावर फोर कामा लेना है, ठीक। इसके अंदर जब हम कामा लेंगे तो देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा यक्स स्क्वायर पहले से है और यहाँ पर लिखा है, लिखना है करनी फोर में और यहाँ पर x की पावर फोर, ये कामा लेंगे तो यहाँ पर इसके स्थान पर तो एक बचेगा, प्लस में यहाँ पर एक बटा एक्स की पावर फोर हो जाएगा, तो एक्स की पावर फोर को ऊपर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा एक्स की पावर माइनस फोर, ठीक। ये हो जाएगा, इसका पावर हो जाएगा थ्री, ठीक। और यहाँ पर देखो देखो यहाँ से जब इसको हम बाहर निकालेंगे एक्स की पावर फोर, जब इसको हम बाहर निकालेंगे तो ये जो पावर थ्री है इससे भी यहाँ पर गुणा हो जाएगा, ठीक। मतलब इसमें इससे भी गुणा हो जाएगा तो इसका पावर कितना हो जाएगा, चार तीन बारह हो जाएगा, ठीक। समझ रहे हो ना। देखो जैसे कि मान लो यक्स स्क्वायर प्लस में वन हो, ठीक, और यहाँ पर यक्स स्क्वायर लिखा हो, ठीक, तो यक्स स्क्वायर जब इसके अंदर हम कामा लेंगे तो ये कामा हम ऐसे लेंगे ना, यक्स स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर इसके स्थान पर एक बचेगा, प्लस में ये हो जाएगा एक बटे में यक्स स्क्वायर, ठीक, इसका स्क्वायर हो जाएगा, ठीक, सॉरी ये स्क्वायर यहाँ पर लगेगा, ठीक, समझ रहे हो ना। देखो यक्स स्क्वायर सिर्फ हम इसके अंदर लिए ना, तो यहाँ पर वन प्लस में एक बटे में यक्स स्क्वायर हो गया और इसका whole power two, whole power तो टू लगा है ना। अब यहाँ पर जब हम यहाँ पर देखो इसको इससे जब गुणा करेंगे तो एक्स की पावर फोर हो जाएगा और ये हो जाएगा वन प्लस में इसका स्क्वायर यहाँ पर गुणा करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा वन प्लस में एक बटा एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, ठीक, ये समझ रहे हो, ठीक। कुल मिलाकर हम ये आपको समझाना चाह रहे हैं कि यहाँ पर जब ये एक्स की पावर फोर कामा लेंगे और इसको बाहर निकालेंगे तो ये वाला जो घात है इससे भी इसमें गुणा होगा, ठीक, तो इसलिए यहाँ पर ये चार तीन बारह बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, अब इसको हम जब बाहर निकालेंगे वो क्या हो जाएगा, चार तीन बारह हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर जब इसको हम बाहर निकालेंगे तो यहाँ पर देखो ये करनी चार है, ठीक। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, चार तीन एक्स की पावर चार तीन बारह, ठीक, बारह हो गया। और यहाँ पर गुणे में करनी कितना है, एक बटे में फोर है, ठीक। तो एक बटे चार तीन बारह, जब इसको बाहर निकालेंगे तो एक्स की पावर थ्री बन जाएगा, ठीक। तो ये एक्स के पावर थ्री बन जाएगा और यहाँ पर करनी में फोर है, ठीक। और यहाँ पर अंदर क्या बचेगा, वन प्लस में एक्स की पावर माइनस फोर और ये हो जाएगा इसका पावर थ्री हो जाएगा, ठीक। और ये हमारा हो जाएगा डी एक्स, ठीक। अब यानी एक्स का पावर कितना हो जाएगा, फाइव, ये हमारा बन गया एक बटे में एक्स की पावर फाइव और यहाँ पर वन प्लस में आ, करनी में फोर है और वन प्लस में एक्स का पावर माइनस फोर का पावर थ्री डी एक्स, ठीक। अब यहाँ पर क्या करना है हमें, इसके स्थान पर हमें क्या मानना है, टी, ठीक। तो यहाँ पर टी मानेंगे, वन प्लस में एक्स के पावर माइनस फोर बराबर में टी। तो यहाँ पर देखो ये माइनस फोर आगे आ जाएगा और इसमें से घटा देंगे तो हो जाएगा माइनस का फाइव और यहाँ पर हो जाएगा डी एक्स बराबर में डी टी हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर इसको नीचे लाएंगे तो हो जाएगा माइनस का चार एक्स का पावर फाइव डी एक्स बराबर में डी टी, माइनस का चार यहाँ पर आ जाएगा, तिर्यक गुणा कर देंगे। देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक बटे एक्स की पावर फाइव डी एक्स इसके स्थान पर हमें डी टी लिखना है, ठीक। और यानी यानी इसके स्थान पर तो हमने टी माना है तो टी लिखेंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा देखो एक बटा एक्स की पावर फाइव डी एक्स इसके स्थान पर हम डी टी लिख देंगे, ठीक। उसके बाद में देखो क्या था, यहाँ पर आपका आया था एक बटे एक्स की पावर फाइव और उसके बाद में डी एक्स बराबर में था माइनस का एक बटा चार डी टी, ये था। तो माइनस का एक बटा चार यहाँ पर लिख दो, कांस्टेंट है, ठीक। कांस्टेंट जो होता है उसको बाहर निकाल देते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा इसके स्थान पर हमने टी माना, ठीक। करनी में सबसे पहले चार लिखेंगे और यहाँ पर इसके स्थान पर टी माना, क्यूब लिखा, क्यूब लिख देंगे, ठीक। उसके बाद में यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस का एक बटे में चार हो जाएगा और ये हो जाएगा एक बटे में टी का पावर, देखो करनी में एक बटा चार का मतलब क्या हुआ, इसको हम लिख सकते हैं एक बटा चार, ठीक। तो ये हो जाएगा तीन बटा चार हो जाएगा, ठीक। और ये हो जाएगा डी टी। अब ये हो जाएगा माइनस का एक बटे में चार और इसको जब ऊपर ले जाएंगे तो हो जाएगा टी का पावर माइनस तीन बटे में चार डी टी, ठीक। अब यहाँ पर प्लस में एक जोड़ देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर माइनस तीन बटे चार प्लस में एक करेंगे इसका समाकलन करने के लिए, ठीक। तो चार एक का नाम चार, चार में से तीन घटाएंगे कितना बचेगा, यहाँ पर बचेगा एक बटा चार, तो हो जाएगा माइनस का एक बटा चार और ये हो जाएगा टी के पावर एक बटा चार बटे में एक और बटे में चार लिखेंगे तो चार पलट जाएगा तो ऊपर हो जाएगा, यानी प्लस में सी हो जाएगा, ठीक। ये चार से ये चार कट जाएगा तो यहाँ पर क्या बचेगा माइनस, और यहाँ पर टी के स्थान पर हमने क्या माना, टी के स्थान पर हमने माना था वन प्लस में एक्स की पावर माइनस चार, ठीक। और इसका पावर कितना है एक बटे में चार प्लस में सी हो जाएगा, ठीक। एक बटा चार को नीचे कर सकते हो क्योंकि इसका पावर जो है वो माइनस में है, ठीक। तो इसको हम लिख सकते हैं एक बटा एक्स की पावर फोर और ये हो जाएगा ए पावर एक बटे में चार प्लस में सी, ठीक। ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक।
आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक। अब देखो इसके बाद जो सवाल है वो हम आपको अगले वीडियो में बता देंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं, ठीक। सो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दें अगर आपको समझ में आया है या पसंद आया है तो, ठीक। तो चलते हैं, मिले-, मिलेंगे किसी अगले वीडियो में। So thanks for watching and see you again in next video.